Hey everyone, welcome back to the channel. So pharmaceutical biotechnology की यूनिट टू हमने स्टार्ट कर दी थी प्रीवियस वीडियो में। तो वहाँ पे हमने चैप्टर वन स्टार्ट किया था और उसमें पहला जो टॉपिक था जो था हमारा स्टडी ऑफ क्लोनिंग वेक्टर्स, तो उसके बारे में हमने डिस्कस किया था। आज हम बात करेंगे स्टडी ऑफ restriction endonuclease. तो restriction endonuclease क्या होता है इसके बारे में आज हम डिटेल में देखने वाले हैं सारी की सारी चीज़ें। तो एक बार मैं आपको बता देता हूँ कि यहाँ पे हम restriction endonuclease को क्यों पढ़ने वाले हैं और ये होता क्या है इसके बारे में तो हम अभी डिस्कस करेंगे ही। तो सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ कि प्रीवियस वीडियो में मैंने आपको कुछ चीज़ें बताई थी, जैसे कि मान लीजिए कि ये कोई जीन है, ओके, ये डीएनए, और डीएनए से क्या हमने एक जीन को कट कर लिया इस तरीके से। अब हमें क्या इस जीन की मल्टीपल कॉपीज बनानी है, इस तरीके से मल्टीपल कॉपीज बनानी है। तो मल्टीपल कॉपीज बनाने के लिए हम क्या करते हैं कि जीन का एक जो पीस होता है उसको हम क्या कर सकते हैं, एक प्लास्मिड या फिर जो एक वेक्टर होता है, ठीक है, तो वेक्टर के साथ हम क्या करते हैं इसको अटैच करते हैं। यहाँ पे हम उसे अटैच कर देते हैं, है ना। जब हम इसे अटैच करते हैं तो यहाँ पे क्या है, जो पूरा जो वेक्टर होता है तो वो क्या है पूरा सर्कुलर होता है। तो हम क्या उसमें से एक जो पार्ट है इतना हिस्सा हम उसे काट के निकाल देते हैं तो वो कुछ इस तरीके का बन जाता है। और फिर ये जो खाली स्पेस बचता है इसमें जो हमें जीन की कॉपीज बनानी है उसको हम इसमें अटैच कर देते हैं इस तरीके से, ओके। और then क्या करते हैं हम इसे एक बैक्टीरियल सेल के अंदर ट्रांसप्लांट कर देते हैं। और जब ये बैक्टीरियल सेल के अंदर ट्रांसप्लांट हो जाता है तो जो बैक्टीरिया होता है तो वो कैसे रेप्लिकेट कर देता है, इसको मल्टीप्लाई कर देता है, जिससे कि हमें एक जीन की मल्टीपल कॉपीज मिलती है। तो जो प्रीवियस वीडियो थी, जो पहला टॉपिक था, तो उसमें हमने क्या है वेक्टर्स के बारे में पढ़ा था जिसके साथ हम जीन को अटैच करते हैं, ओके। तो वेक्टर्स वाला पार्ट तो कंप्लीट हो गया, लेकिन यहाँ पे हम ये चीज़ देखने वाले हैं कि जो एक डीएनए होता है जिसके जीन की हमें मल्टीपल कॉपीज बनानी है, तो उस जीन को जो हम इसमें से कट कैसे करते हैं, हम डीएनए का एक फ्रेगमेंट कट कैसे करते हैं, या फिर हम बात करें कि ये जो प्लास्मिड होता है या फिर जो वेक्टर्स होते हैं तो इसमें से अब इतना हिस्सा हम कट कैसे करते हैं, है ना। तो ये जो कट करने वाली जो टेक्निक है तो इसी को हम आज की वीडियो में देखने वाले हैं कि इसमें से इस वाले पार्ट को हम कैसे कट करते हैं। तो ये तो क्या एक डीएनए का हिस्सा है, तो हम इसे कट कैसे करते हैं। तो इसके लिए क्या है, हम कुछ एंजाइम्स की मदद लेते हैं और वो जो एंजाइम्स होते हैं उन्हीं को हम क्या बोलते हैं, restriction endonuclease. तो इनकी मदद से हम क्या कर सकते हैं कि जो वेक्टर्स होते हैं उसमें हम कट करके जो डीएनए का जो फ्रेगमेंट रहता है उसको हम अटैच कर सकते हैं। और जो डीएनए का जो फ्रेगमेंट रहता है डीएनए के अंदर उसको भी कट करने के लिए हम restriction endonuclease का यूज करते हैं। तो एक तरह से आप बोल सकते हो कि वो एक तरह से कैंची होती है जो क्या है काटने के काम में आती है, स्प्लिट करती है या फिर कट करती है, ठीक है। तो इतना आपके समझ में आ गया होगा। चलिए तो सबसे पहले थ्योरी की तरफ बढ़ते हैं। तो restriction endonuclease are one of the most important group of enzymes that can cut split at specific type और साइट, ओके। तो restriction endonuclease क्या रहता है कि ये क्या एक ग्रुप ऑफ एंजाइम्स होता है। restriction endonuclease कोई एक एंजाइम का नाम नहीं होता है, इसमें क्या है बहुत सारे ग्रुप ऑफ एंजाइम्स होते हैं। तो इन सभी को हम क्या restriction endonuclease बोलते हैं, ठीक है। तो ये क्या काफ़ी ज़्यादा एक इंपॉर्टेंट ग्रुप होता है एंजाइम्स का, जो क्या करता है किसी भी एक पर्टिकुलर साइट को, साइट मतलब जैसे कि मैंने आपको बताया कि कोई वेक्टर है तो उसमें क्या एक restriction endonuclease साइट होती है जहाँ पे हम क्या कट लगाते हैं ताकि हम जीन को उसमें अटैच कर सकें, ओके।
तो उस पर्टिकुलर साइट को या फिर कोई पर्टिकुलर एक टाइप का मतलब डीएनए फ्रेगमेंट हो गया, तो उसको कट करने के लिए, उसको स्प्लिट करने के लिए, दो भाग में डिवाइड करने के लिए हम जो है restriction endonuclease का यूज करते हैं, जो एंजाइम्स होते हैं उनका हम यूज करते हैं, ठीक है। तो इतना आपको बहुत ही बेसिक सा है जो आपको याद रखना है। और ये जो restriction endonuclease जो एंजाइम्स होते हैं, है ना, तो इनको सबसे पहले डिस्कवर किया गया था ई कोलाई बैक्टीरिया के अंदर। चलिए अब हम नॉमेनक्लेचर की बात करते हैं कि यहाँ पे जो भी restriction endonuclease जो एंजाइम्स होते हैं उनका हम नॉमेनक्लेचर कैसे करते हैं, ठीक है। तो देखो नॉमेनक्लेचर करने का एक बहुत ही बेसिक सा एक सिंपल तरीका होता है कि जो भी मतलब मान लीजिए कि यहाँ पे हमने एक एग्जाम्पल ले लिया कि ये क्या है इकोराई, तो ये क्या होता है, एक restriction endonuclease एंजाइम होता है, है ना, जो क्या कट करने में स्प्लिट करने में हेल्प करता है। तो ये क्या एक नाम हो गया इकोराई, है ना। अब ये जो आई होता है ये आई नहीं है एक्चुअल में, ये क्या रोमन लेटर्स में जो वन होता है ना इस तरीके से, तो उसे लिखा गया है यहाँ पे। तो इस तरीके से आप इसे आ, मतलब प्रोनाउंस कर सकते हो। तो यहाँ पे हम क्या करते हैं नॉमेनक्लेचर में बेसिकली कि मान लीजिए यहाँ पे कोई एक एंजाइम का नाम लिखा हुआ है यहाँ पे, तो हम इसका नॉमेनक्लेचर कैसे करेंगे, तो इसका एक बेसिक सा तरीका होता है यहाँ पे कि जो फर्स्ट लेटर होता है, है ना, कि मान लीजिए यहाँ पे जो फर्स्ट लेटर होगा इस तरीके से जो ई है, तो वो क्या करेगा, वो जीनस नेम को डिफाइन करेगा, जीनस नेम या फिर जो उसका सोर्स होता है उसको डिफाइन करेगा। जो सेकंड और जो थर्ड लेटर होता है वो क्या एक स्पीसीज का नाम बताएगा, है ना। जो यहाँ पे सेकंड और जो थर्ड लेटर है तो वो क्या एक स्पीसीज के नेम को जो है डिफाइन करेगा। फोर्थ लेटर क्या होता है, स्ट्रेन को डिफाइन करता है, है ना। फोर्थ लेटर क्या करेगा, स्ट्रेन को डिफाइन करेगा। और लास्ट के जो लेटर्स होते हैं तो वो क्या करते हैं, ऑर्डर ऑफ डिस्कवरी को जो है आ, मतलब इंडिकेट करते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल कि इकोराई ये एक एंजाइम का नाम है, तो इसको हम जो है इसका नॉमेनक्लेचर कैसे करेंगे, तो सबसे पहला जो लेटर होगा वो क्या करेगा, जीनस को डिफाइन करेगा, ठीक है। तो कौन से जीनस से है, स्केरिया, ओके। तो ये हो गया। सेकंड जो लेटर होता है, सेकंड और जो थर्ड लेटर होता है तो वो क्या स्पीसीज नेम को जो है डिफाइन करते हैं, तो ये क्या है कोलाई स्पीसीज से जो डिराइव की गई है, तो इसका हो जाएगा कोलाई, है ना। नेक्स्ट जो आता है वो क्या है, फोर्थ लेटर होता है जो क्या स्ट्रेन नेम को बताता है, है ना। तो यहाँ पे क्या है बेसिकली ये जो एंजाइम होता है इसमें कोई स्ट्रेन नेम नहीं होता है, है ना, तो इसलिए यहाँ पे हम केवल स्ट्रेन ही लिख देते हैं। सबसे लास्ट होता है फर्स्ट, जो लास्ट का जो लेटर होता है उसे हम रोमन न्यूमेरल बोलते हैं। ये आई नहीं है, ये क्या है वन होता है एक्चुअली, है ना। जैसे आपने नॉर्मल हम लेटर्स में वन कैसे लिखते हैं, ऐसे लिखते हैं, है ना, और लेकिन हम उसे रोमन लेटर्स में कैसे लिखते हैं, इस तरीके से। तो इसी तरीके से क्या है जो लास्ट का जो लेटर रहता है तो ये क्या है ऑर्डर ऑफ डिस्कवरी को इंडिकेट करता है, है ना। तो ये क्या है फर्स्ट एंजाइम होता है, ठीक है। और अगर यहाँ पे क्या है इस तरीके से दो होते तो ये सेकंड एंजाइम हो जाता, तीन होते तो थर्ड एंजाइम हो जाता। तो इस तरीके से क्या है एक ऑर्डर ऑफ डिस्कवरी को ये डिफाइन करता है। तो बस आपको ऐसे ही याद रखना है, ज़्यादा आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। नेक्स्ट हम बात करते हैं कुछ पॉइंट्स की। तो restriction endonuclease act as a biochemical knife. तो जो restriction endonuclease जो एंजाइम्स होते हैं तो ये क्या एक बायोलॉजिकल नाइफ की तरह काम करते हैं, एक बायोलॉजिकल चाकू की तरह काम करते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है it recognises specific nucleotide sequence and make cut on the plasmid और डिजायर्ड डीएनए।
तो ये जो restriction endonuclease रहता है तो ये क्या करता है, स्पेसिफिक जो न्यूक्लियोटाइड का जो सीक्वेंस रहता है तो उसको क्या ये रिकॉग्नाइज करता है और then वहाँ पे क्या कट लगा के उस पार्ट को अलग कर देता है। तो न्यूक्लियोटाइड सीक्वेंस क्या होता है इसके बारे में तो मैंने कल आपको वैसे बताया था कि जिस तरीके से यहाँ पे इस तरीके से डीएनए होता है, इसके अंदर क्या है एडेनिन, थायमिन, है ना, ये सारे क्या बेस होते हैं। तो ये चारों के चारों मिलके क्या एक न्यूक्लियोटाइड सीक्वेंस बनाते हैं, है ना। तो इस सीक्वेंस को जो रिकॉग्नाइज करके इसमें कट लगाने का जो काम करता है वो क्या restriction endonuclease ही करता है। तो बस आपको इस तरीके से ध्यान रखना है, बहुत ईजी है। नेक्स्ट और जो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो ये है कि the target site for cutting may vary from enzyme to another enzyme. Okay, तो बेसिकली क्या होता है कि जितने भी टाइप के हमारे प्लास्मिड हो गए या फिर डीएनए फ्रेगमेंट्स हो गए, तो ऐसा नहीं है कि एक ही टाइप का जो एंजाइम होता है वो सभी को मतलब कट कर सकता है, सभी को स्प्लिट कर सकता है, ऐसा बिल्कुल नहीं है। जो भी जो टारगेट साइट रहती है जहाँ पे हमें कट लगाना है, तो वो क्या है एंजाइम टू एंजाइम डिपेंड करती है कि कौन से एंजाइम से वो जो टारगेट साइट है उसमें हम कट लगा सकते हैं। तो ये क्या है एंजाइम टू एंजाइम डिपेंड करती है, किसी एक ही एंजाइम से नहीं कटती है, अलग अलग एंजाइम्स का हम यूज करते हैं। तो ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको आप याद रखना। अब नेक्स्ट हम बात करेंगे यहाँ पे टाइप्स की कि रेस्ट्रिक्शन जो एंडोन्यूक्लियस होता है तो उसके टाइप कितने होते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि ये क्या है टोटल चार टाइप के होते हैं जो restriction endonuclease होते हैं। तो सबसे पहले इसमें टाइप वन आते हैं। टाइप वन restriction endonuclease वो एंजाइम्स होते हैं जो क्या है डीएनए को थाउजेंड बेस पेयर्स तक जो उसे कट कर सकते हैं। क्लीव करने का मतलब होता है कट करना। तो आप इसमें कंफ्यूज मत होना कि क्लीव क्या होता है, तो क्लीव का मतलब होता है कट करना। तो ये जो टाइप वन जो restriction endonuclease होते हैं तो ये क्या करते हैं, जो रिकॉग्निशन जो साइट होती है, रिकॉग्निशन साइट मतलब मान लीजिए एक डीएनए फ्रेगमेंट है, तो इसमें क्या है जो रिकॉग्निशन साइट है, जैसे हमें यहाँ से यहाँ तक कट लगाना है, तो यहाँ पे जो स्टार्टिंग होती है, जहाँ जो हमारी रिकॉग्निशन साइट है, तो वहाँ से क्या है लगभग थाउजेंड बेस पेयर्स तक ये जो एंजाइम होते हैं तो ये क्या इसमें कट लगा सकते हैं। ठीक है, तो ये आपको ध्यान रखना है। इसी तरीके से जितने डिफरेंट डिफरेंट टाइप के एंजाइम्स होते हैं तो उनके अंदर उतनी ही क्षमता होती है कि वो कितने बेस पेयर्स तक जो है कट लगा सकते हैं। बेस पेयर तो मैंने आपको बता दिया था कि एक बेस पेयर का क्या मतलब होता है कि अगर हम क्या है एडेनिन, थायमिन, ग्वानिन और साइटोसिन चारों को हम मिला दें तो एक सिंगल बेस पेयर बन जाता है। इसी तरीके से ये जो टाइप वन एंजाइम्स होते हैं तो इनके अंदर मतलब क्षमता होती है कि वो लगभग थाउजेंड बेस पेयर्स तक जो है कट लगा सकते हैं जो रिकॉग्निशन साइट रहती है वहाँ से। ओके, तो ये बहुत ही सिंपल सा है। और ये जो एंजाइम रहता है इसमें क्या है तीन सब यूनिट्स रहती हैं। सब यूनिट्स का मतलब रहता है तो इसमें आप तीन एक तरीके से फीचर मान सकते हो, है ना। इसमें तीन एक्स्ट्रा यूनिट्स होती हैं जो क्या काम करती हैं। एक जो यूनिट रहती है वो तो रिकॉग्नाइज करती है कि कहाँ पे हमें कट लगाना है। दूसरी होती है वो क्या क्लीवेज में काम करती है, जब हमें पता लग जाता है कि कहाँ पे कट लगाना है तो फिर क्या वहाँ पे क्लीवेज होता है, मतलब कट लगाया जाता है। और सबसे जो लास्ट यूनिट रहती है वो क्या मिथाइलेशन के काम में आती है। तो बेसिकली जो मिथाइलेशन होता है तो मिथाइलेशन क्या है, एक केमिकल प्रोसेस होती है जिसमें क्या एक मिथाइल ग्रुप जो कि हमारा सी एस थ्री रहता है वो क्या है डीएनए के जो स्पेसिफिक पार्ट्स होते हैं उस पर ऐड हो जाता है।
और ये क्या है जो जीन एक्सप्रेशन की जो प्रोसेस होती है उसको कंट्रोल करता है जो मेथाइलेशन रहता है, है ना। और जब क्या है डीएनए मेथाइलेटेड होता है तो उस टाइम पे जीन्स को ऑफ या ऑन किया जा सकता है, यानी हम जीन को ऑफ कर सकते हैं या फिर उन्हें ऑन कर सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से क्या है, मतलब आप एक तरीके से बोल सकते हो कि ये मेथाइलेशन रहता है तो ये क्या है जीन्स को एक्टिवेट या डीएक्टिवेट करने के काम में आता है, है ना। तो यहाँ पे बेसिकली क्या है जो टाइप वन होते हैं उसमें तीन यूनिट्स रहती हैं, तो ये आपको ध्यान रखना है। सेकंड आता है हमारा टाइप टू, है ना। अब टाइप टू रहता है तो इसमें क्या है दो अलग अलग डिफरेंट एंजाइम्स आते हैं टाइप टू में। तो इसमें केवल एक ही एंजाइम नहीं आता, इसमें क्या है दो अलग अलग डिफरेंट एंजाइम्स आते हैं। एक तो रहता है इसमें जो क्लीव करता है डीएनए को कट करता है एक स्पेसिफिक रिकॉग्निशन साइट पे। पहले तो क्या साइट को रिकॉग्नाइज किया जाता है इस तरीके से डीएनए में, ये डीएनए है तो यहाँ पे क्या हमें कहाँ पे कट लगाना है, मान लीजिए यहाँ पे हमें कट लगाना है तो ये रिकॉग्निशन साइट होगी। अब ये जो जगह है ये क्या रिकॉग्निशन साइट होगी, है ना। अब जब क्या है यहाँ से मान लीजिए हमें यहाँ तक कट लगाना है तो रिकॉग्निशन साइट से यहाँ तक क्या है हम कट लगाएंगे। अब यहाँ से यहाँ तक कितने बेस पेयर्स हैं ये चीज़ काउंट की जाएगी, तो इससे हमें ये पता चल जाएगा कि जो टाइप टू जो restriction endonuclease होते हैं तो इनमें कितनी क्षमता होती है, कितने बेस पेयर्स तक कट लगा सकते हैं। ओके, तो ये आपको ध्यान रखना है। चलिए, तो पहला तो हमारा क्या काम करता है कि डीएनए को स्पेसिफिक साइट पे रिकॉग्नाइज करके उसको कट करता है, है ना। जो सेकंड इसमें रहता है वो क्या करता है कि जो साइट पे मतलब क्लीवेज हुआ है, जहाँ पे कट हुआ है, तो उस साइट को जो है मॉडिफाई कर देता है या फिर उस साइट को जो है प्रिवेंट करता है ताकि फ्यूचर में उस पर कट ना लग सके। ओके, तो एक ही बार क्या हम कट करते हैं, ऐसा नहीं है बार बार कट करते हैं। तो जो सेकंड जो एंजाइम रहता है तो वो क्या करता है फ्यूचर क्लीवेज को जो है फर्दर प्रिवेंट करता है। तो इतना आपको ध्यान रखना है। थर्ड टाइप के जो एंजाइम रहते हैं तो इसके बारे में भी हम डिस्कस कर लेते हैं। तो ये टाइप थ्री जो restriction endonuclease रहते हैं तो ये क्या है दो सब यूनिट्स के साथ आते हैं। इसमें क्या है दो सब यूनिट रहती हैं, जैसे कि पिछले वाले में भी थी। तो एक जो सब यूनिट रहती है तो वो क्या करती है स्पेसिफिक डीएनए सीक्वेंस को रिकॉग्नाइज करती है, है ना, डीएनए सीक्वेंस को पता लगाती है। इसके बाद जो दूसरी रहती है तो वो क्या है डीएनए में कट लगाती है, है ना। जो रिकॉग्निशन साइट रहती है तो उससे लगभग 24 से 26 बेस पेयर्स तक जो है कट लगा सकती है। ओके, तो ये क्या है टाइप थ्री रहते हैं, बहुत ही बेसिक सा था ये तो, इसमें कोई ज़्यादा चिंता करने की बात नहीं है। नेक्स्ट आते हैं इसमें टाइप टू एस। ओके, तो टाइप टू एस अलग रहते हैं, टाइप टू अलग रहते हैं, तो ये आपको ध्यान रखना है। तो ये टाइप टू एस जो restriction endonuclease एंजाइम्स रहते हैं तो ये क्या है डीएनए के स्पेसिफिक सीक्वेंस को जो है रिकॉग्नाइज करते हैं और उसमें डीएनए में जो है कट लगाते हैं, और ज़्यादा मतलब हैवी कट तो नहीं लगाते हैं, ट्वेंटी बेस पेयर्स तक जो रिकॉग्निशन साइट रहती है तो रिकॉग्निशन साइट से ट्वेंटी बेस पेयर्स तक। ओके, तो इतना लंबा जो उसमें कट लगा के उस पार्ट को जो अलग कर सकते हैं। तो ये जो टाइप थ्री रहता है और टाइप टू एस रहता है तो इसकी जो कैपेसिटी रहती है कट लगाने की, है ना, तो वो क्या काफ़ी कम रहती है, काफ़ी कम बेस पेयर्स को जो है कवर कर पाते हैं। तो ये हमारे चार टाइप के जो restriction endonuclease एंजाइम हो गए, तो इसके बारे में हमने डिस्कस कर लिया है। अब यहाँ पे क्या है, हम एंजाइम्स को देखेंगे, उनका सोर्स देखेंगे, उनकी रिकॉग्निशन सीक्वेंस को देखेंगे और उनका प्रोडक्ट देखेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे हम पहले बात करते हैं इकोर वन। ओके, तो ये पहला एंजाइम है, इसका जो सोर्स रहता है तो ये क्या है एस्चेरिया कोलाई जो एक बैक्टीरिया रहता है उससे इसे डिराइव किया गया है, है ना।
रिकॉग्निशन सीक्वेंस की हम बात करें तो, तो देखिए यहाँ पे क्या है, जो रिकॉग्निशन सीक्वेंस रहता है तो इसको आपको जो कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है, मैं आपको बताता हूँ। बेसिकली ये जो five dash G A T T C मतलब क्या रहता है इसके बारे में हम डिस्कस करते हैं। तो देखो इसे बहुत ही सिंपल तरीके से मैं आपको बताता हूँ कि एक जो डीएनए रहता है वो कुछ इस तरीके का रहता है। ओके, अब इस डीएनए में क्या रहता है, इस तरीके से यहाँ पे सीक्वेंस रहता है, बेस पेयर्स होते हैं यहाँ पे। तो ये मान लीजिए ए टी हो गया, ये फिर से ए हो गया, जी हो गया, है ना, फिर से ये जी हो गया, ये सी हो गया, और फिर से ये टी हो गया, फिर से ये सी हो गया। तो इस तरीके से क्या है, सीक्वेंस होते हैं बेस पेयर्स के। ओके, तो यहाँ पे क्या है, जो five dash G A A T T C three, इसका क्या मतलब हो गया? इसका मतलब बिल्कुल सिंपल सा होता है कि यहाँ पे जो बीच वाला आपको पार्ट दिख रहा है ना, तो इसमें क्या रहता है, जी का मतलब रहता है जो सीक्वेंस होता है। ये जो मैं आपको सीक्वेंस बता रहा हूँ ना, तो ये जो सीक्वेंस होता है तो इसी को जो हम यहाँ पे इस फॉर्मेट में लिख देते हैं। और इसमें जो फाइव और थ्री रहते हैं ना, तो ये क्या करते हैं कि जो कार्बन एटम्स की पोजीशन रहती है उसको रेफर करते हैं, ठीक है। तो और ये जो बीच वाला रहता है, तो बीच वाला का मतलब है सिंपल सा जी फॉर मतलब ग्वानिन हो गया, है ना, और फिर से क्या है एडेनिन आता है, है ना, एडेनिन, फिर से एडेनिन आता है, फिर से एडेनिन आ गया, है ना, फिर से क्या है थाइमिन आ गया, टी फॉर थाइमिन, फिर से थाइमिन आ गया, और फिर क्या होता है साइटोसिन आ जाता है। तो इस तरीके से क्या रहता है कि ये जो आपको नंबर्स दिए हैं तो इनको बस आपको ये शॉर्ट फॉर्म में दिए हैं, आपको बस फुल फॉर्म में इन्हें कन्वर्ट करना है। तो G for guanine, adenine, adenine, thymine, thymine, cytosine, है ना। और ये क्या होते हैं नंबर्स, ये क्या है कार्बन एटम्स की पोजीशन होती है एक न्यूक्लियोटाइड शुगर चेन पे, है ना। तो ये आपको ध्यान रखना है, बिल्कुल सिंपल सा है। तो यहाँ पे जो रिकॉग्निशन सीक्वेंस रहता है, तो पहला जो एंजाइम रहता है वो क्या है, इकोर वन रहता है, है ना। तो ये क्या है, सोर्स तो मैंने आपको बता ही दिया। रिकॉग्निशन सीक्वेंस इस तरीके से रहता है, इतना पार्ट जो कट करता है वो। और प्रोडक्ट क्या है, मतलब जब कट कर देता है तो डीएनए फ्रेगमेंट क्या है विद स्टिकी एंड्स, है ना, कि जो डीएनए के जो फ्रेगमेंट्स, अब मान लीजिए कि यहाँ पे क्या होता है बेसिकली, इस तरीके से मैं आपको दिखाता हूँ कि मान लीजिए ये क्या एक प्लास्मिड है, ओके, इस तरीके से। अब इसमें क्या है, हम restriction endonuclease से ये रिकॉग्निशन साइट होगी, हमने यहाँ पे कट लगा दिया। कट लगाते ही क्या होगा कि ये जो डीएनए है वो कुछ इस तरीके से बन जाएगा यहाँ पे, है ना। अब कट लग जाएगा तो ये जो दोनों पार्ट का जो हिस्सा होगा बीच वाला वो गायब हो जाएगा। तो यहाँ पे क्या होगा कि इसके जो कॉर्नर्स होंगे ना, तो ये कॉर्नर्स मतलब कैसे होते हैं, या तो वो स्टिकी होते हैं या फिर क्या ब्लंट होते हैं, है ना। तो स्टिकी का तो यहाँ पे जो कौन कौन से एंजाइम होते हैं जो क्या स्टिकी एंड्स को जो है प्रोड्यूस करते हैं, तो वो रहता है इकोर वन। तो ये क्या है, जो डीएनए फ्रेगमेंट्स होते हैं तो वो स्टिकी एंड्स के साथ होते हैं, है ना, उसमें जो चिपचिपापन होता है उसके एंड्स जहाँ पे वो कट लगा है, ओके। सेकंड रहता है B M H one, तो ये क्या है बेसिलस एमाइलोलिक्योफेशियंस, है ना। तो ये क्या एक सोर्स होता है, एक बैक्टीरिया होता है। रिकॉग्निशन सीक्वेंस आपको यहाँ पे दिख रहा है बिल्कुल सिंपल। और यहाँ पे जो प्रोडक्ट बनता है वो क्या है डीएनए फ्रेगमेंट्स विद स्टिकी एंड्स, तो ये इसमें भी जो एंड्स होते हैं वो क्या है स्टिकी होते हैं।
ओके, नेक्स्ट आता है H I triple one. Okay, तो ये क्या है, हीमोफाइलस एजिप्टस एक बैक्टीरिया रहता है, ये इसका सीक्वेंस हो गया, रिकॉग्निशन सीक्वेंस। और जो डीएनए फ्रेगमेंट्स बनते हैं वो क्या ब्लंट एंड्स के साथ बनते हैं, यानी वो चिपचिपे नहीं होते, ठीक है, इतना आपको ध्यान रखना है। H I N D triple one, okay, तो ये क्या है, हीमोफिलस इन्फ्लुएंजा, तो ये क्या एक वायरस होता है और यहाँ पे इसका सीक्वेंस दिया हुआ है इस तरीके से, मतलब आपको जो रिकॉग्निशन सीक्वेंस को आपको याद रखना होगा। और यहाँ पे भी जो डीएनए फ्रेगमेंट्स है वो क्या स्टिकी एंड्स के साथ बनते हैं। और लास्ट आता है नोट वन, जो क्या है नोकार्डिया ऑटिडिस, है ना। तो यहाँ पे क्या है, इस तरीके से रिकॉग्निशन सीक्वेंस दिया है। यहाँ पे जो डीएनए फ्रेगमेंट्स होते हैं यहाँ पे वो क्या है ब्लंट एंड्स के साथ बनते हैं। तो बस इतना आपको याद रखना है, एंजाइम्स के आपको नाम याद रखने हैं और प्रोडक्ट क्या बनता है, किस तरीके से उसके एंड्स होते हैं, चिपचिपे होते हैं या फिर ब्लंट एंड्स होते हैं, तो इतना बस आपको याद रखना है। चलिए, तो यहाँ पे ये चार्ट आप याद कर लेना क्योंकि एंजाइम्स के नाम तो आपको एटलीस्ट याद होने चाहिए। अब यहाँ पे एक और चीज़ आती है पैलिड्रोमिक साइट। पैलिड्रोमिक साइट क्या होती है? तो देखिए जो पैलिड्रोमिक जो साइट रहती है ना, तो ये क्या एक तरीके से मिरर का काम करती है, एक मिरर समझ लो आप इसे। फॉर एग्जाम्पल कि यहाँ पे क्या एक साइट दी हुई है इस तरीके से, तो ये क्या है थ्री हो गया, ये फाइव हो गया। ओके, ये कार्बन एटम्स की नंबरिंग होगी। और एक और यहाँ पे इस तरीके से स्टैंड दिया हुआ है और वो क्या थ्री हो गया, ये फाइव हो गया। और यहाँ पे क्या होता है इस तरीके से, इसमें क्या है, कहीं ग्वानिन हो गया, थाइमिन हो गया, एडेनिन हो गया, थाइमिन हो गया, है ना, और भी हम बना सकते हैं, साइटोसिन हो गया। इसी तरीके से यहाँ ग्वानिन हो गया, है ना, यहाँ क्या है थाइमिन हो गया, एडेनिन हो गया, थाइमिन हो गया, साइटोसिन हो गया, ठीक है। तो यहाँ पे ये क्या एक पॉलीड्रोमिक साइट होती है। पॉलीड्रोमिक साइट का मतलब होता है कि जब क्या हम एक साइड से, यानी जो मेन साइड होती है, जब हम उसको एक साइड से जब हम उसे रीड करते हैं, जब हम इसे एक साइड से रीड करेंगे तो क्या आएगा, G T A T C, okay. और जब क्या हम इसको अपोजिट साइड से करेंगे, जो दूसरी साइड होगी, है ना, तो यहाँ पे क्या है, दो साइड होती है, दो स्ट्रैंड होते हैं। एक जो सिंगल स्ट्रैंड होता है, तो जब हम उसको एक तरफ से पढ़ते हैं तो जो अपोजिट वाला जो स्ट्रैंड होगा तो उसमें जो सीक्वेंस होगा वो क्या उसके जस्ट अपोजिट होगा। जैसे हम इस स्ट्रैंड को पढ़ेंगे तो G T A T C इस तरीके से पढ़ेंगे, लेकिन अगर हम इसी को जब हम पढ़ेंगे इधर से, तब क्या ये जस्ट अपोजिट होगा ऊपर वाले के, है ना। जहाँ पे सी था तो वो क्या स्टार्टिंग में आ जाएगा इस तरीके से G T A T G, okay. तो यहाँ पे क्या जस्ट इसके अपोजिट होता है, तो आप इसे मान सकते हो जो एक साइड होती है वो दूसरे के जस्ट अपोजिट होती है, है ना, एक तरीके से मिरर का काम करती है। तो इसको हम बोलते हैं पॉलीड्रोमिक साइट। और ये जो दूसरी साइट होती है, एक तो मेन साइट होगी, दूसरी साइट होती है, इसको हम कॉम्प्लीमेंट्री साइट बोलते हैं, कॉम्प्लीमेंट्री, ओके। बस इतना आपको याद रखना है।
तो बस यही सारी चीज़ें लिखी हुई है। तो palindromic site is where the sequence reads the same forward on one strand and backward on its complementary strand. Okay, तो पॉलीड्रोमिक साइट क्या रहती है कि जहाँ पे क्या रहता है कि जो एक जो स्ट्रैंड रहता है, जब हम इसको फॉरवर्ड साइड से पढ़ते हैं तो जो कॉम्प्लीमेंट्री साइड रहती है, तो जो फॉरवर्ड वाला रहता है, जो सीक्वेंस रहता है, तो वो कॉम्प्लीमेंट्री साइड के बैकवर्ड से स्टार्ट होता है, है ना। तो जैसे हम बात करें यहाँ पे एग्जांपल की कि मान लीजिए हमने जो फॉरवर्ड साइड है तो उसको हम इस तरीके से पढ़ते हैं, तो जो उसकी कॉम्प्लीमेंट्री जो स्ट्रैंड होगा, कॉम्प्लीमेंट्री साइड होगी, तो उसको हम जस्ट इसका अपोजिट पढ़ेंगे इस तरीके से, है ना। तो बस आपको ऐसे याद रखना है, बिल्कुल सिंपल सा है। और जो पॉलीड्रोम जो साइट रहती है तो एक तरीके से जेनेटिक मिरर इमेज की तरह काम करती है। चलिए अब जो सेकंड चीज़ आती है वो रहती है रिकॉग्निशन सीक्वेंस। तो recognition sequence is in specific DNA site where a restriction endonuclease enzyme cut the DNA. Each recognition sequence is palindromic. Okay, तो रिकॉग्निशन सीक्वेंस बेसिकली क्या रहता है कि जहाँ पे हम restriction endonuclease एंजाइम से हम उसे कट करते हैं डीएनए को, उसे हम बोलते हैं रिकॉग्निशन सीक्वेंस, है ना। तो जैसे फॉर एग्जांपल इस तरीके से हम समझने की कोशिश करते हैं कि ये क्या एक डीएनए, ओके, और यहाँ पे क्या है इस तरीके से चीज़ें दी हुई हैं, इस तरीके से बेस यहाँ पे दिए हुए हैं A T C T, okay, तो इस तरीके से। तो बेसिकली जो रिकॉग्निशन सीक्वेंस रहता है तो उसमें क्या करते हैं कि हमें क्या मान लीजिए इतना सारा पार्ट हमें कट करके निकालना है, तो जो रिकॉग्निशन सीक्वेंस होगा तो वो यहाँ से स्टार्ट होगा या ऊपर से स्टार्ट हो सकता है, है ना। तो इसमें एक तरफ एडेनिन होगा, एक तरफ ग्वानिन होगा, फिर एक तरफ साइटोसिन, एक तरफ थाइमिन। तो इस तरीके से क्या है, सबसे पहले क्या है रिकॉग्नाइज किया जाता है सीक्वेंस को और देन क्या है कट लगाया जाता है। तो इसे हम रिकॉग्निशन साइट बोल सकते हैं, जहाँ पे रिकॉग्नाइज हम करते हैं कि इस जगह पे हमें जो कट लगाना है। और जो हर जो सीक्वेंस रहता है, रिकॉग्निशन सीक्वेंस रहता है, तो वो नेचर में क्या है पैलिड्रोमिक होता है, है ना। अब इतने पार्ट को जब हम बड़ा करते हैं इस तरीके से तो वो कुछ इस तरीके से दिखेगा हमारा, है ना। तो इसमें बेसिकली क्या रहता है, पॉलीड्रोमिक का क्या मतलब रहता है कि एक तरफ से जब हम देखते हैं तो उसका जस्ट अपोजिट होता है दूसरी तरफ, ठीक है। तो ये रहता है पॉलीड्रोमिक साइट्स। तो ये आपको बस ध्यान रखना है, ये हमारा रिकॉग्निशन सीक्वेंस हो गया। अब क्लीवेज पैटर्न की हम बात करते हैं। क्लीवेज पैटर्न का क्या मतलब हो गया कि क्लीवेज का मतलब होता है सिंपल सा कट लगाना, है ना। तो कट लगाने का पैटर्न क्या रहता है, तो cleavage pattern refers to how restriction endonuclease cut DNA producing two types of end, है ना। तो जब वो क्या डीएनए को कट करते हैं तो उसके जो एंड्स होते हैं कट करने के बाद, तो वो दो टाइप के होते हैं। एक तो स्टिकी एंड्स होते हैं, एक क्या ब्लंट एंड्स होते हैं। स्टिकी एंड्स मतलब यूजफुल रहते हैं। तो जब हम क्या करते हैं किसी जीन को उसके साथ जब हम अटैच करते हैं तो स्टिकी एंड होने की वजह से क्या रहता है कि वो आपस में चिपक जाता है जल्दी से, मतलब, है ना। तो मतलब ये तो मतलब सिंपल सी चीज़ है कि जब हम किसी चीज़ को कट करते हैं और उसका जो एंड होता है, कॉर्नर होता है, अगर वो चिपचिपा होगा जब, तो जब हम उसे दूसरी जगह पे लेके जाके चिपकाएंगे तो आसानी से चिपक जाएगा। तो इस तरीके से क्या है स्टिकी एंड्स हमारी हेल्प करते हैं। तो ये क्या है काफ़ी यूजफुल रहते हैं।
लेकिन जो ब्लंट एंड रहते हैं तो ये क्या काफ़ी कम मतलब यूजफुल रहते हैं, क्यों, क्योंकि जो उसके एंड्स होते हैं वो चिपचिपे तो होते नहीं है, तो उनको जोड़ना काफ़ी मुश्किल रहता है, वो अटैच आसानी से नहीं होते हैं, है ना। तो ये हमारे ब्लंट एंड्स होते हैं। तो यूजफुल तो हमारे स्टिकी एंड्स ही रहते हैं, ताकि हम आसान तरीके से जीन को अटैच कर पाते हैं, उसकी पेयरिंग कर पाते हैं। तो ये बिल्कुल सिंपल सा फंड है इसमें। तो यहाँ पे आके क्या रहता है कि ये जो हमारा restriction endonuclease वाला जो पार्ट है वो यहाँ पे आके फिनिश हो गया। जो भी ज़रूरी चीज़ जो टाइप्स थे और मतलब क्या तरीका रहता है चीज़ें करने का, तो वो सारी चीज़ों के बारे में हमने डिस्कस कर लिया है। एंजाइम्स के नाम जो आप याद कर लेना, चार्ट पेपर में उसमें दिए हुए हैं तो जाके उसे याद कर लेना, सिंपल है बिल्कुल। और चार पांच चीज़ें ज़्यादा नहीं है कि आप याद नहीं कर पाओगे। तो ये जो टॉपिक है वो यहाँ पे आके फिनिश हुआ। अब जो इसमें सबसे आखिरी टॉपिक बचा हुआ है पहले चैप्टर में, है ना, इसमें तीन टॉपिक थे पहले चैप्टर में यूनिट टू में। तो उसमें हमने restriction endonuclease देख लिया, स्टडी ऑफ क्लोनिंग वेक्टर्स देख लिया, और लास्ट जो टॉपिक बचा है वो क्या स्टडी ऑफ डीएनए लाइगेज, है ना। तो इसको हम जो है नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे, क्योंकि थोड़ा सा लेंथी है तो टाइम ज़्यादा लगेगा और वीडियो लेंथी हो जाएगी। चलिए तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care.